हलो फ्रेंट्स वेल्कम बेक टो माय चैनल फ्रेंट्स देखिए यह एक कमसी तम चाड़ी चारी इंची का पॉट होगा और इसमें मैंने सीजनेबल प्लांट लगा हुआ था और सीजनेबल तो आप जानती है कि एक ही सीजन निकाल पाते बाकी दूसर सीजन नहीं हो पाता है इसमें अभी आपको एक शर्कुलेंट प्लांट है उसी की कटिंग लगाना बताऊंगी तो मैं इस पॉट को खारी कर लें यह कं गाले हुआ ूंको बहुत पानी की जरूरत होती है के लिए इसलिया है इड़ी की ठाल खर्टि ոे रिंग Fact Yeah, government ही अम इसे की मिठी कैसे लीए को मित्ति के लिए एक पाइट हुआ हम रिबर सेंड लेंगे कंपोबस लेंगे और मिठी इसमें बिलकुल भी एड्मी करें कि देखिये हैं यही हमारा सीड़न का बन के सिकूलेंट है लुह बहुत अच्छे São जे रहा है कि नहीं तो यह प्लांट खराब हो जाएगा और या फिर में इसकी यहां से कटिंग लगाऊं तो पस यही मैं सोच रही हूँ कि इसकी कटिंग लगाऊं या फिर इसको पूरा रूट के साथ लगाऊं तो अब भी मैंने डिसाइड किया है कि मैं इसको यहां से कट कर देती हू प्लान्ट की खास बात और है कि आप इसको लीव से प्रपोगेट कर सकते हैं, इस तरीके से इसकी लीव को आप अलग कर लेजिए, मैं लीव से लगाना भी आपको बताऊंगे और इसका रिजल्ब भी आपको भी साथ-साथ दिखाऊंगे कि मैंने इसकी लीव कुछ लगाई ह जो की बहुत अच्छे से ग्रो हुई है आप इस तरीके से घर में प्लांक लगा सकते हो तो मैंने इसकी सारी नीची की जो पत्तिया है उन सब को देखी इस तरीके से रिमूग कर दिया है इस प्लांट को जादा पाने की जरुवत नहीं होती इसलिए इसकी मिट्टी को बिलकुल वेल ड्रेन बनाया जाता है मैंने इसकी जो मिट्टी तैयार किया है उसमें बिलकुल भी मिट्टी का यूज नहीं किया है एयसे तो आहें घ्रीमित करने आन के लिए कुमझेट आप 15 तो अब डाया की लेक्षान के लिए तो द। द那个 दिए छायेते हैं तो जाएम अच्छे से चलेगी। अब हम इसमें सेंटर में होल कर लेंगे और हां लगाते वक्त आपको इक बात को और बिल्कुल ध्यान रखना है जो देखिए आपमें नीचे से दिखा देती हूँ यहां जो इसकी पत्ती है यह बिल्कुल भी मिट्टी की साथ टच नहीं होनी चाहिए क्योंकि यहां मिट्ट कि वज़े से आपकी कटिंग खराब हो जाएगी तो आप इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें देखिए मैंने इस तरीकी से थोड़ा सा उंचाई पे इसको लगाया है ताकि इसकी लीव मिट्टी में टचना हो और इसी ही पॉट में मैं अभी इसकी लीव को भी प्रपोगेट करूंगी तो देखिए इस तरीके से जो लीव होती है आपको कुछ नहीं करना होगा आपको इसकी लीव को बस इस तरीके से रखना होगा जो ये एरिया है ना ये मिट्टी से टच होना चाहिए बस आप इस तरीके से रखतीजिए मैरे सारी लीव को इसी तरीके से रख देत तो मैंने लीब को भी इसमें लगा दिया है और यह जो हमारा दिखिए कर मैंने यहां से कट किया है इसका भी मैं आपको रिजल्ट दिखाऊंगी कि यहां से इसकी क्या कंडिशन रही है तो हमें कुछ न कुछ सीपनी को ही मिलेगा यह जो प्लांट लागाया है इससे भी और जो एक कट किया है इससे भी देखिए कुछ समय पहले मैंने यह प्लांट लीब से ही प्रपुगिर किये मैंने इसमें इसकी लीब को रख दिया था और उसी से ही आप दिखिए प्लांट तैयार हो गया मैंने दो लीफ रखी थी और दो प्लांट हमारे तैयार हो गया तो ज़रूरी नहीं है कि आपको सेपरेट ही पॉट्ची आप किसी भी पॉट्ट में इसकी लिल्प को इस तरीके से रख सकते हो तो यह आसानी से गुरू हो जाती है त contar किसी ल red नंकिन दो जाने की नहीं होती और घर भी हम अपनी प्लांत को त्यार करें यह पंजाए कि अगर आप आप अध्यार करते तो यह सर्कुलстय प्लांतत हैं उमें कॉसली ही मिलते हैं लेकिन अगर थोड़ी सी नौलेज हमें मिल जाती है तो हम अपने ही गार्णम ने बहुत सारी ऐसे प्लांट तैयार कर सकते हैं तो आज का वीडियो यही था वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेट जरूर कीजेगा मैं आपको इसका रेजल दिखाती रह सकते हैं